length of string यही होता है कि बताता है length किसकी string यहाँ पर इसका यूज करते है keyword len function अब देखिए to calculate the length of string in python you can use the built-in len method और जो है it takes a string as a parameter and return integer as the length इसका example देख लिए जैसे माल दिया गे len यहाँ पर दिया गे एक एक यह क्या बताता है अब एक बताता है अब एक थेन चार पांच छह साथ आट नो तो इसका आउटपूट क्या जाएगा 9 तो यहाँ पर len executive will return 9 because there are 9 characters in executive यहाँ पर जो होता है length of string यह लें फंक्शन सेज को हम यहाँ पर यूज करते हैं आप देखिए len function is used to calculate length of string अगर हमें यह length of string को calculate करना है तब हम यहाँ यहाँ पर len function का यहाँ पर क्या करेंगे यूज करेंगे अब देखिए इसका एक्जामपल दिख लिए जैसे यहाँ हुआ name equal to आस्तूस यह हो गया अब देखिए आस्तूस कितना होगय करेक्टर एक दो तीन चार पांच छे साथ आट अब मैंने print यल इन लगाया लगाने के बाल मैंने आप name को print कर दिया अब जैसे ही मैंने name को print किया तैसे यहाँ पर एक दो तेन चार पांच छे साथ आट आट पूट क्या जाएगा एट आजाएगा आगे देखिए length of string represent the number of character यहाँ जो हमाई length of string होता है यह कितना character है इसको बताता है अब एक्जाम्पल दिया गया है yes t r1 अब दिया गया ग्री ग्री की सूच अब n equal to मैं लिखा len yes t r1 अब print किया यहन तैसे ही एक दो तीन चार पांच छे साथ आट नो दस तो मेरा आउट पूट आएगा 10